फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी मेरी तरह रोज़ रोज़ वही सब्जी, वही पराठे, वही भरता खा के बोर हो गए तो आपके लिए भी बड़ी अच्छी रेसिपी है। एकदम नए तरीके से, मतलब स्मोकी फ्लेवर वाले बनाना के चटपटे कबाब बनाए हैं। टेस्टी तो इतना है कि बच्चे बड़े सब उंगलियां चाट चाट के खाएंगे और बहुत healthy भी है। डीप फ्राई नहीं किया, शैलो फ्राई किया है। तो चलिए बनाते हैं इसको। इसको बनाने के लिए 500 ग्राम कच्चे केले ले लेने हैं। इनको धो के अच्छे से पहले पोंछ लेना है। पोंछने के बाद एक दो चम्मच तेल ले लेना है। ये Mustard oil लिया है मैंने, और ब्रश से सारे केले के ऊपर में अच्छे से ऑयल को लगा देना है। Mustard oil से बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है। आप कोई दूसरा तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अब मीडियम फ्लेम पे रोस्ट कर लेना है। बीच बीच में पलटते रहना है ताकि चारों तरफ से अच्छे से सिक जाए। ये लगभग चार से पाँच मिनट लग जाता है इनको रोस्ट होने में। रोस्ट करने से केले का स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अगर आप इसी सब्जी भी बनाना चाहते हैं तो आप इसी तरह से रोस्ट करके बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है। पाँच मिनट हो चुके हैं और केले रोस्ट हो गए अच्छे से। इसी तरह से बाकी बचे केले को भी भून लेना है। तो अब सारे केले रोस्ट हो गए हैं और अब ठंडे भी हो गए हैं। तो ठंडा होने के बाद इनको पील कर देना है। देख रहे होंगे ना, बहुत आसानी से इसका छिलका निकल रहा है। इसीलिए मैंने आपको कहा था इसको मीडियम फ्लेम पे सेकने के लिए। इससे केले पक भी जाते हैं अच्छे से और उनका छिलका भी अच्छे से निकल जाता है। अब इन छिलकों को फेंक देना है और केलों को थोड़ा सा टिश्यू से या कपड़े से पोंछ देना है। अब इनको छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लेना है। आप चाहें तो हाथ से भी मैश कर सकते हैं। केले बहुत हद तक पक गए हैं, लेकिन अभी भी थोड़े-थोड़े से कच्चे हैं। तो कढ़ाई में एक दो चम्मच तेल ले लेना है। तेल जैसे गर्म हो इसमें थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देना है। ये टोटली ऑप्शनल है। अगर आप लहसुन अदरक नहीं खाते हैं तो नहीं डालिए। अब धीमी आंच पे लहसुन अदरक को भून लेना है। इसके बाद इसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को कट करके डाल देना है। जी हाँ फ्रेंड, टमाटर के साथ इसका अमेजिंग कॉम्बिनेशन है इस नाश्ते का। अब ये रोस्टेड केले जो कट करके रखे हैं उसको भी डाल देना है और अच्छे से मिला लेना है। अब इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाल देना है, अच्छे से मिला लेना है। अब इसको ढक करके चार पाँच मिनट धीमी आंच पे पकने देना है। टमाटर के साथ साथ केले भी अच्छे से पक जाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो एक बार चला लेना है। ये बिल्कुल पक गया है। अब स्विच को ऑफ कर देना है और एक मैशर के हेल्प से अच्छे से मैश कर देना है। अभी बहुत गर्म है इसलिए हाथ से नहीं कर सकते हैं, तो इसको एक बड़े बर्तन में पलट देना है ताकि जल्दी से ये ठंडा हो जाए।
पूरी तरह ठंडा होने के बाद इसमें तीन चार चम्मच Sattu डाल दिया मैंने। आप इसकी जगह Cornflour या Bread Crumsbs या पोहे का पाउडर जो भी घर में अवेलेबल हो वो डाल दीजिए। अब इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती को भी कट करके डाल देना है। एक प्याज भी डाला, ये टोटली ऑप्शनल है। दो तीन चम्मच काजू को भी कट करके डाला है। थोड़े से किशमिश को भी कट करके डाले हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इससे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है और आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें Garam Masala डाला है। इसमें एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दिया है और आधा चम्मच काला नमक डाल दिया है। इससे टेस्ट तो बढ़ता ही बढ़ता है, ये हाजमे के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपके पास काजू किशमिश नहीं है तो आप पीनट को भी मतलब मूंगफली को भी भून करके उसके टुकड़े करके डाल सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है और नमक को टेस्ट कर लेना है, उसी के अकॉर्डिंग फिर से नमक डालना है, क्योंकि शुरू में भी नमक डाला था ना, और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर भी डाल देना है। अब इन सारी चीज़ों को एक बार फिर से मिला लेना है। अब हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है ताकि चिपके नहीं, और छोटे-छोटे बॉल्स ले लेने हैं और अपने पसंद के हिसाब से जो भी शेप पसंद हो उसके हिसाब से रोल कर लेना है। मैंने कुछ गोल बनाए हैं और कुछ थोड़े से ओवल शेप में बनाए हैं। ओवल शेप भी बनाना बहुत इजी है। तो सबसे पहले गोल बना लेना है और उसके बाद थोड़ा सा इसको लंबा कर देना है। और ये देखिए कितना सुंदर तैयार हो गया है ये। तो आप अपने पसंद के हिसाब से जैसा भी शेप पसंद हो बना लीजिए। और इस तरह से सब बन के तैयार हो गए हैं। तो अब एक मिक्सी का साफ सूखा जार ले लेना है। इसमें एक कप ऑर्डिनरी सूजी डाल दिया है, आधी चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच नमक, इन सबों को ग्राइंड कर देना है। ग्राइंड करने के बाद उसको एक प्लेट में रख देना है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी हो तो उसको ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं है, उसमें थोड़ी सी नमक और थोड़ा सा मिर्ची पाउडर मिला लीजिए। अब एक SLURRY तैयार कर लेते हैं। तो तीन चार चम्मच Cornflour लिया है मैंने, आप मैदा भी ले सकते हैं, और आधा कप पानी मिला के इस तरह का एक पतला घोल बना लेना है। अब ध्यान से देखिएगा, एक हाथ से कबाब को डिप करना है, उसके बाद रवे में डाल देना है, मतलब सूजी में डाल देना है, और दूसरे हाथ से इसकी COATING कर लेनी है ताकि रवा खराब ना हो। और अच्छे से इसको कोट कर देना है घुमा घुमा के। ये देखिए कितना अच्छे से कोट हो गया और कितना बढ़िया दिख रहा है ना। और ठीक इसी तरह से सबकी COATING कर लेनी है। इसको आप एयर टाइट कंटेनर में भर के वन मंथ तक फ्रीज़र में रख सकते हैं। तो अभी हम इसको रोस्ट कर रहे हैं, आप चाहें तो इसको Deep fried भी कर सकते हैं। तो दो तीन चम्मच तेल तवे पे डालना, तवे को थोड़ा गर्म कर लेना है। उसके बाद सारे कबाब को रख देने हैं इसके ऊपर। थोड़ी देर सिकने के बाद इनको पलट देना है और हाँ, पलटने के बाद थोड़ा-थोड़ा इसके ऊपर ऑयल ज़रूर डालना है ताकि रवा अच्छे से सिक सके और उसमें अच्छा कलर आ सके। और ऐसा हर बार पलटने के बाद करना, तभी इसमें अच्छा कलर आएगा और रवा भी अच्छे से पक पाएगा।
और ये लीजिए फ्रेंड्स, एकदम चटपटे स्मोकी फ्लेवर वाले बनाने के कबाब रेडी हो गए हैं। बहुत चटपटे हैं, तो इसको किसी भी चटनी सॉस के साथ आप सर्व कीजिए। तो फ्रेंड्स, कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है और आप भी अपने घर पे इसको बनाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। बाय।